हम देख रहे हैं कि इस वक्त पंजाब में किस तरह से राजनेतिक माहौल है, राजनेतिक अस्थिर्ता बनी हुई है, वो बहुत ही दुर्भाग्यपूर्ण है, सत्ता की गंदी लड़ाई चल रही है, लोगों को समझ नहीं आ रहा कि हम अपनी समस्याएं ले कि किसके पास जा ना दिया है, अब आम आदमी पार्टी ही पंजाब को एक स्थिर सरकार दे सकती है, अच्छी सरकार दे सकती है, इमांदार सरकार दे सकती है, तो केवल चार महीने रह गए हैं, चार महीने के बाद जब चुनाव होंगे तो उसके बाद आम आदमी पार्टी पंजाब को एक स संदेश है चन्नी साब को मुख्यमंत्री बनने पर मैं बधाई देना चाहता हूं और शुक कामनाएं देना चाहता हूं हम तो चाहते हैं कि पंजाब का विकास हो पंजाब प्रगति के पत्थ पे आगे बढ़े चन्नी साब को मैं कहना चाहता हूं कि पंजाब के लोग सबसे पहले पाँच चीजे मांग रहे हैं इन पाँच चीजों पर वो तुरंत कारवाई करें नंबर एक आरोप लग रहे हैं कि उन्होंने अपने मंत्री मंदल में दागी लोगों को शामिल किया कि आरोप लग रहे हैं कि उन्होंने दागी अफसरों को अच्छी अच्छी इंपॉर्टेंट पोस्टों पर बैठाया है कि मैं उनसे निवेदन करूंगा कि जितने दागी मंत्री हैं जितने दागी विधायक हैं और यह जितने दागी कि अफसर हैं इनको तुरंत हटाया जाए इनके खिलाफ पर्चे किये जाएं और इन पर सक्से सक्त कारवाई की जाए यह पहली चीज़ पंजाब के लोग मांग कर रहे हैं एक मिनट एक में दूसरी चीज़ बरगाडी कांड को लेके पूरे पंजाब की जनता बहुत नाराज है पंजाब की जनता चाहती है कि बरगाडी कांड के जो मास्टर माइंड थे उनको आज तब कोई सजा नहीं हुई और मास्टर माइंड कौन है यह मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है कुमर विजय प्रताप सिंग जी की रिपोर्ट है चन्नी साब उस रिपोर्ट को उठा के देखने उसमें नाम लिखे हुए है 24 घंटे के अंदर उन पे कारवाई हो सकते उन्हें गिरफतार किया जा सकता बरगाडी कांड के दोशियों को पूरे पंजाब की आत्मा को शांती मिलेगी तीसरी चीज़ कैप्टेन साब ने जो वादे किये थे चन्नी साब उन वादों को पूरा करे या तो कहें कि कैप्टेन साब ने जूट बोला था मैं नहीं मानता कैपटन साव ने गाधा मैं रोजगार दूंगा सबको और जब तक रोजगार नहीं मिलेगा मैं रोजगार भटता दूँगा बेरोजगारी भटता तुरंट दिया जाना चाहिए एक हफ्ते के वादय किए थे चन्नी साहब उन वादों को पूरा करें, या तो कहें और Captain साहब ने जूड़ बोला था, मैं नहीं मानता, Captain साहब ने का था मैं रोजगार दूंगा सबको, और जब तक रोजगार नहीं मिलेगा मैं रोजगार भट्ता दूंगा, बेरोजगारी बत्ता तुरंत दिया जाना चाहिए एक हफते के अंदर उसको शुरू कर दें पिहले साड़े 4 साल का बखाया वो भी सारा दे तो जो कैप्टेन साहब ने वादा किया था बेरोजगारी बत्ता दूँगा रोजगार दूँगा काड लेके गूम रहे हैं वो का था किसानों के लोन माफ करूंगा सारे किसानों के लोन माफ करें और पांच भी चीज कॉंग्रेस ही कह रही है बार-बार की हमें पता है कैसे पावर परचेज एग्रिमेंट कैंसल हो सकते हैं तो पावर परचेज एग्रिमेंट कैंसल करें यह पांचों चीजें करें चन् झाल झाल